एक नई वीडियो के साथ आज मैं फिर हाजिर हूं आपका होस्ट दोस्त Vikrant Joshi. आपका स्वागत करता हूं मेरे रिव्यू मास्टर में, जिसमें हम लेके आते हैं वर्ल्ड अफेयर्स और डिफेंस के दिन भर की टॉप खबरें। तो चलिए जान लेते हैं। अपनी सबसे पहली खबर की बात करेंगे तो इंडियन एयरफोर्स की तरफ से आ रही है, एस फोर हंड्रेड की तरफ से आ रही है। क्योंकि यूक्रेन युद्ध होने की वजह से रशिया अब हमें जो इस मिसाइल सिस्टम की चौथी और पांचवी खेप नहीं पहुंचा पाएगा, चौथा और पांचवा रेजिमेंट नहीं पहुंचा पाएगा, इसमें डिले हो सकता है। 2024 के बाद में ही इसकी डिलीवरी हो सकती है सुनिश्चित। तीन जो रेजिमेंट का खेप है, तीसरे रेजिमेंट का जो खेप है वो हमारे यहाँ पहुंचने लगा है और इस साल के अंत तक ये कंप्लीट भी हो जाएगा। इससे इंडियन एयरफोर्स का जो बजट है, जिसको कि खरीदने के लिए, इन सामानों को खरीदने के लिए एलोकेट किया गया था, उसमें लगभग छब्बीस हजार करोड़ रुपए की कटौती की जा रही है। इंडियन एयरफोर्स से ये पैसे या लिए जाएंगे या तो अभी उनको एलोकेट ही नहीं किए गए हैं। कुछ अट्ठावन या छप्पन हजार करोड़ रुपए ही उनको इस बार खर्च करने के लिए इस फाइनेंशियल ईयर में प्राप्त होंगे इस प्रकार के इक्विपमेंट खरीदने के लिए। ये सीधी बात यह है कि जब उन पैसों का इस्तेमाल ही हमें नहीं करना, पेमेंट ही नहीं करनी है रशिया को, तब इस तरह की जो एलोकेशन है उसको कम कर दिया जाता है, घटा दिया जाता है दूसरे सेना के अंगों को, या जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है वहां पर इसको एलोकेट कर दिया जाता है। इससे पहले भी पिछले साल जब रशिया को 1800 करोड़ रुपए की पेमेंट नहीं हो पाई थी, क्योंकि रुपए रूबल में कन्वर्जन में प्रॉब्लम थी और डॉलर में पेमेंट कर नहीं सकते थे, इसलिए जो पेमेंट नहीं हो पाई थी उसको वापस कर दिया गया था फाइनेंस मिनिस्ट्री को। तो इसी प्रकार की चीजें इस बार भी हो रही हैं। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बात कर लेते हैं मेड इन इंडिया इक्विपमेंट्स की। बीईएल को एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट प्राप्त हुआ है जो कि 3400 करोड़ रुपए का है। इनमें रडार और रडार वार्निंग सिस्टम, दो तरह के सिस्टम खरीदे जाने हैं। इसमें सबसे पहले 2800 करोड़ रुपए में अरुद्रा जो मीडियम पावर रडार है ये, इसको खरीदा जाएगा। इसके बाद रडार वार्निंग रिसीवर्स खरीदे जाएंगे जो कि एस यू थर्टी में लगेंगे। इनकी एक सौ उनतीस की संख्या होने वाली है। डी आर वन वन एट जो कि बी ई एल के द्वारा बनाया जाता है उसको खरीदा जाएगा। तो इस प्रकार से ये भारत में बने हुए आत्मनिर्भर भारत को प्रमोट करते हुए प्रोडक्ट्स खरीदे जा रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इसके लिए एमओयू साइन ऑलरेडी कर दिया है। बात करते हैं चीनी लोगों की जो कि टेक्सास से होते हुए यूएस के अंदर घुसते हैं। इस बार कुछ 1600 से ज्यादा लो-, चाइनीज लोग पकड़े गए हैं इन बॉर्डरों पर। साथ ही साथ कल परसों में ही कुछ 90 चाइनीज पकड़े गए हैं जो कि 2010 के बाद सबसे बड़ी संख्या है किसी दिन पकड़े जाने वाले चाइनीजों की। असल में इक्वाडोर में चाइनीजों को वीजा नहीं लेना पड़ता है, आराम से वो आते हैं और वहीं से होकर ये अमेरिका तक पहुंचने का प्रयास करते हैं और टेक्सास से होते हुए इलीगल तौर पे ये अंदर घुसते हैं। अब आप सोच रहे होंगे चाइनीज लोग अमेरिका में क्यों जा रहे हैं, चाइना में तो इतनी समृद्धि आ गई है। एक्चुअल में इनमें से बहुत से लोग अमेरिका का ख्वाब देखते हैं और वहां पर नौकरी करना चाहते हैं। साथ ही साथ हो ना हो कहीं ना कहीं चाइनीज जासूस भी अमेरिका के अंदर इसी माध्यम से घुसते ही होंगे। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं स्विफ्ट ड्रोन की, जो कि हमारा जो घातक ड्रोन होने वाला है, घटक ड्रोन होने वाला है, उसका एक छोटा prototype है। इसकी तस्वीर निकलकर सामने आई है जिसमें इसकी assembly होती हुई दिखाई दे रही है। ये लगभग एक टन का है और जो इसका एक्चुअल वेरिएंट बनने वाला है, जो घातक या घातक जो ड्रोन है हमारा अनमैन एरियल व्हीकल है, स्टिल्थ एरियल व्हीकल होने वाला है, वो लगभग 14 से 15 टन का होने वाला है। तो इसका छोटा वेरिएंट बनकर तैयार हो रहा है, इसकी assembly हो रही है। इसको जो पावर दी जाएगी वो NPO Saturn 36 MT turbofan engine से दी जाएगी पावर। और जब इसका बड़ा वाला वेरिएंट तैयार हो जाएगा तो उसको जो कावेरी इंजन, ड्राई कावेरी के 46 किलो न्यूटन वाले इंजन से पावर दी जाएगी। तो बड़े छलांग लगाने के लिए छोटी-छोटी सीढ़ियां चढ़ना स्टार्ट कर दिया है भारत। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको एक बड़ा थम्स जरूर देंगे। इस वीडियो से संबंधित सवाल सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर लाइएगा और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसे भी कर लीजिए, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं। नमस्कार, thank you, जय हिंद।